कुछ दिनों पहले ही एयर India का अमेरिका के बोइंग और फ्रांस की एयरबस के साथ 470 विमान खरीदने की एक बड़ी डील हुई है। इस डील के तुरंत बाद ही India की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो द्वारा भी करीब 500 विमानों के खरीदे जाने की घोषणा की गई है। टाटा ग्रुप की एयर India की इस बड़ी डील की घोषणा के बाद अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन के राष्ट्राध्यक्षों ने भारत की प्रशंसा की और कहा कि इस डील के बाद उनके देशों में रोजगार के बहुत सारे अवसर पैदा होंगे। पर यहाँ पर वो बड़ी बात यह है कि रूस ने भारत को अपने देश में aircraft निर्माण करने का एक प्लान का ऑफर भी दिया है, जिसके तहत भारत में ही अब सिविल aircraft का निर्माण किया जा सकेगा। तो अब ऐसी स्थिति में वो जो एयर India और इंडिगो द्वारा बड़ी संख्या में विमान खरीदने की डील हुई है, वो किस तरफ जाएंगे? क्या ये भारत में ही बने हुए विमान खरीदेंगे या फिर बाहर जाएंगे? जब से एयर India ने कहा है कि वो एयरबस और बोइंग से 470 विमान खरीदेंगे, तो यह डील विमान के क्षेत्र में अब तक की सबसे बड़ी डील बन गई है। इसके बाद अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन जैसे देशों ने इस बड़ी डील के लिए भारत के तारीफों के पुलिंदे बांधने लग गए हैं और उन्होंने कहा कि इस डील से उनके देश में बहुत सारे रोजगार के अवसर पैदा हो सकेंगे। टाटा के बाद इंडिगो ने भी कहा है कि भाई हम भी 500 विमान का ऑर्डर ऑलरेडी दे रखे हैं, तो दोनों मिलाकर लगभग 1000 aircraft ऑर्डर हुआ। लेकिन इतनी बड़ी मात्रा में aircraft के ऑर्डर की बात सुनने के बाद आप में से बहुत से लोगों के मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि अगर ऐसा ही है तो भारत में क्या विमान नहीं बनाए जा सकते? 1000 विमान बनाने के लिए तो कंपनी को यहाँ आ जाना चाहिए, बनवाने के लिए दूसरे देश क्यों जाना चाहिए? रोजगार अगर देना ही है तो वहाँ क्यों दें, बनाना है तो यहाँ बनाओ, कंपनीज का सारा सामान उठा के यहाँ ले आओ, इससे कम से कम भारत में रोजगार तो यहाँ के लोगों को मिलेगा। रोजगार के नाम पर बस हम यही क्यों सोचें कि जब हमारे पास विमान आ जाएगा तो हम विमान चलाने की नौकरी कर लेंगे या उसमें फ्लाइट अटेंडेंस बन जाएंगे या उसका मतलब जो ग्राउंड स्टाफ है वो बनेंगे। हम ये क्यों ना सोचें कि बनाने वाले भी हम ही हों। तो इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे रशिया ने भारत को अपने देश में aircraft निर्माण करने का प्लान का ऑफर दिया है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। शायद आप लोगों के इस सवाल को रशिया समझ गया और रशिया ने इसका सॉल्यूशन सबके सामने रख दिया है। 2021 की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के अंदर जितना भी फ्लाइट निर्माण का मार्केट है उनमें से चार सौ तेरह दशमलव पाँच एक बिलियन डॉलर का मार्केट शेयर बोइंग और एयरबस कंपनी का है। मतलब 90% मार्केट अमेरिका की और यूरोप की कंपनियों का है। ऐसी स्थिति में बड़ी बात यह है कि दुनिया के और जितने भी मैन्युफैक्चर कंपनी हैं, चाहे वो चाइना की कोमेक हो, जापान की मित्सुबिशी हो या फिर रूस की यूएसी हो, इनका शेयर मार्केट बहुत छोटा है। सवाल तो वही है कि इतना सारा बिजनेस भारत में इन कंपनीज को मिलता है तो भारत में ही ये कंपनी विमान का निर्माण क्यों नहीं करती हैं और नौकरियाँ क्यों नहीं पैदा करती हैं। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि ये नहीं चाहते कि हमारी टेक्नोलॉजी हमारे देश से कहीं बाहर जाए। इस बात को शायद रूस समझ गया और Sanctions-hit Russia ने भारत को कहा कि देखिए, जेट दो तरह के होते हैं, Fighter jer जो युद्ध में काम आता है और सिविल जेट जो आम लोगों की यात्रा में काम आता है। तो उसने कहा है कि हम तो पहले से ही Fighter jer बना रहे हैं, तो फिर सिविल जेट भी बना सकते हैं। अंग्रेजी अखबार द हिंदू के अनुसार Sanctions-hit Russia pitches manufacture of its civil jets in India. इसके हवाले से रूस ने भारत से कहा है कि जब आप इतने सारे देश के लोगों को इतना तरह का रोजगार दे रहे हैं और वो लोग वहां पर रोजगार पैदा कर रहे हैं, तो मैं आपको इससे एक बेहतर डील देता हूं। और वो बेहतर डील ये है कि आपने जिस तरह से अभी स्वागत करवाया है दुनिया भर में कि हमारे यहाँ रोजगार पैदा होगा, मैं आपको ऑफर करता हूं कि आपके शहर में दूसरे तरीके का रोजगार भी दे दूंगा। बोलो कैसे? तो उन्होंने कहा कि मैन्युफैक्चरिंग भी होगी। कहने का अर्थ ये हुआ कि अब अमेरिका क्यों जाना बोइंग के पास, जब मेरी कंपनी यूएसी ये आपके यहाँ पर आकर एचएएल के साथ मिलकर सिविल जहाज बनाने को तैयार है। आप निर्माण अपने देश यहीं करिए ना। तो भारत के एविएशन मार्केट के लिए अब जो खरीदार और दावेदार लगे हुए हैं उनमें रूस भी अपनी बोली लगा चुका है और कह चुका है कि मेरे साथ मिलकर के भारत में aircraft का निर्माण कीजिए। ये खबर जैसे ही आती है बहुत सारी उम्मीदें और कल्पनाएं निकल आती हैं, लेकिन उसके साथ साथ एक बहुत बड़ा सवाल बनता है, क्या रसिया के अंदर ऐसा कोई भी भाव पैदा नहीं हुआ कि वो अपना प्रोडक्ट हमारे यहाँ बनने देगा? क्या उसका प्रोडक्ट कॉपी पेस्ट नहीं हो जाएगा? तमाम बातें होंगी, लेकिन उससे पहली बड़ी बात, प्रतिबंधों से गुजर रहा रूस और ऐसी स्थिति में उसे लगता है कि मार्केट की डील में वे कैसे वो भागीदार बन सकता है, क्योंकि जेलेंस्की और पुतिन के बीच चल रहा जो युद्ध है, यह युद्ध कुछ ही दिनों में पूरा एक साल कंप्लीट कर लेगा। ऐसी स्थिति में इस वॉर के अंदर बहुत सारे सैंक्शन रूस के ऊपर लगे हैं। अगर नंबर्स की बात करें तो 11,300 से ज़्यादा सैंक्शन रूस पर लगाए गए हैं। इन सैंक्शन की वजह से इस समय रूस दुनिया का सबसे अधिक प्रतिबंधों को झेलने वाला देश बना हुआ है। इसमें अधिकांश प्रतिबंध देशों के द्वारा इनके व्यक्तियों पर लगाए गए हैं, लेकिन कुछ सेक्टर्स भी हैं जिन पर प्रतिबंध लगा है और उन सेक्टर्स में रशिया का एविएशन सेक्टर भी है जिस पर प्रतिबंध लगाया है इन विदेशी कंपनियों ने। टोटल 24 प्रतिबंध जो हैं वो इनके aircraft पर लगे हुए हैं। रूस जो भी सिविल aircraft अपने यहाँ पर यूज करता है जिस पर आम जनता ट्रेवल करती है, इनके अधिकांश सिविल aircraft बोइंग और एयरबस के द्वारा ही निर्मित होते हैं। ऐसी स्थिति में एक प्रकार की डिपेंडेंसी रूस की अमेरिका और यूरोप पर थी, लेकिन प्रतिबंधों की आड़ में रशियन को परेशान करने के लिए इन दोनों कंपनी ने रूस को सहायता देने से इनकार कर दिया, जिसके बाद रूस ने अपनी कंपनियों से कहा कि आप लोग जब Fighter jer बना सकते हो सुखोई मिग जैसे, तो फिर सिविल aircraft क्यों नहीं बना सकते।
और इसी को ध्यान में रखते हुए इस युद्ध काल के अंदर रूस ने निर्धारित किया कि यदि ये दोनों कंपनी हमारे साथ नहीं आ सकती तो कोई बात नहीं, हम अपना एयरक्राफ्ट खुद चलाएंगे, हम अपनी कंपनियों से कहेंगे कि वो खुद का एयरक्राफ्ट बनाएं। इसी के साथ रशिया ने एविएशन सेक्टर में काम करना शुरू कर दिया और याद आई भारत की कि आप भी तो इन दिनों एयरबस पर निर्भर होने जा रहे हैं। यदि आपको वाकई में चाहिए कि आप इंडिपेंडेंस रखें तो आप अपने एक हज़ार के आसपास एयरक्राफ्ट इन दोनों ही देशों से क्यों खरीद रहे हैं, इन दोनों कंपनियों से क्यों खरीद रहे हैं। रशिया ने भारत की तरफ हाथ बढ़ाया और ऑफर दिया कि आप जश्न तो खूब मना रहे हैं, क्यों ना हम और आप मिलकर आप ही के देश में, क्योंकि आपके देश में ये डिमांड उठी है, क्या डिमांड उठी है कि हम इतना सारा रोजगार अमेरिका में क्यों दें, हम इतना रोजगार यूके में क्यों दें, हमारे ही देश की जरूरत पूरा करने के नाम पर अमेरिका, यूके और फ्रांस जैसे लोगों की जिंदगी क्यों बेहतर हो। आत्मनिर्भर भारत कहाँ चला गया? आत्मनिर्भर भारत तो मैन्युफैक्चरिंग के लिए या तो बोइंग और एयरबस को भारत बुलाओ, और अगर नहीं बुला सकते तो क्यों ना इस ऑप्शन पर काम करो, क्योंकि रूस ने भारत को ऑप्शन दिया है कि यदि आप मेरे साथ काम करेंगे तो मैं आपके Hindustan aeronautics limited के साथ मिलकर अपने द्वारा नए एयरक्राफ्ट बनाकर दे सकता हूं और उन विमानों के अंदर मैं सुखोई सुपर जेट आपको बनाकर तुरंत दे सकता हूं। जब से Sanctions-hit Russia ने भारत को एयरक्राफ्ट बनाने की बात कही है, जिसके पीछे का कारण है कि उनके ऊपर खुद के ऊपर संकट आया हुआ है, उनके एयरक्राफ्ट को अमेरिका और जो यूरोप है वो मदद नहीं कर रहे हैं और रशिया कहता है कि हम अपना खुद बनाएंगे। तो इस बीच में जानकारी निकल कर आती है कि असल में ऑफर देने वाला व्यक्ति कौन है। यूएसी रशिया की एक कंपनी है, उसके डायरेक्टर हैं यूसी स्लाइसर। इन दिनों India आए हुए थे एरो शो के दौरान। इन्हीं दौरान एयर India की डील सामने आ जाती है। ये व्यक्ति रुका रहा, इसने उस चीज को एनालाइज किया, इन्होंने तुरंत India में एचएएल के सामने ये प्रस्ताव रख दिया कि आप इतना खुश किस बात पर हो रहे हैं, एक सिविल एयरक्राफ्ट बनाने के लिए आप दूसरी कंपनीज को ऑफर दे रहे हैं, हमारे साथ आइए और मिलकर एयरक्राफ्ट बनाते हैं। और ये व्यक्ति यूरी स्लाइसर है जो यूएसी के डायरेक्टर हैं और ये India को ऑफर देकर चला जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, पसंद आए इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।